लॉन्ग टर्म प्लान्स जो होते हैं वो एक इंडिकेट इंडिकेटर होते हैं, आपको एक सेंस ऑफ सेफ्टी देते हैं कि चलो मैंने अपने मन में सोच लिया है कि इस साल के अंत तक मेरा चार सब्जेक्ट खत्म हो जाएंगे, मेरा ऑप्शनल खत्म हो जाएगा। हालांकि इस तरीके से होता नहीं है। मैं एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे अगर मैं इंटरनल सिक्योरिटी पे नोट्स बना रहा हूँ तो मेरे दो तीन तीन चार पेज के साइबर सिक्योरिटी के नोट्स होंगे, एक दो पेज के मैरीटाइम सिक्योरिटी के, एक दो पेज के बॉर्डर फोर्सेस के, बॉर्डर इश्यूज़ के, मनी लॉन्ड्रिंग के। ये सब शब्द मैं अपने से नहीं बना रहा हूँ, ये सब शब्द मैंशनड है सिलेबस में। आपका डर हो गया, आपका डीमोटिवेशन हो गया, ये सब रहे, ये सब एक ह्यूमन इमोशंस हैं, ठीक है। सारा खेल है कि आप इसको मैनेज करते हुए पढ़ाई कैसे करते
और मेंस में कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो प्री से एकदम अलग होती है, जैसे एथिक्स आपका है, ऑप्शनल आपने बता दिया था, और ऐसे है। इस पोर्शन को हमें कब तक ख़त्म कर लेना है 2024 वालों को? लास्ट डेडलाइन आप क्या बोलना चाहेंगे? Hello student, welcome to your channel Studency. आज मेरे साथ है gaurav sir, जो कि 2021 में 168 रैंक के साथ ips की पोस्टिंग मिली सर को। उसके बाद 2022 में सर ने अपनी रैंक को बढ़ाने के लिए एक बार फिर से प्रयास किया और इंटरव्यू 2022 का भी दिया हुआ है। सर आज बात करेंगे यूपीएससी जो 2024 के लिए अपीयर होने वाले हैं उनके बारे में, उनकी प्रॉपर Strategy क्या होगी और साथ ही उनकी जर्नी में क्या डिफ़िकल्टी आने वाली है। सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से मैं आप तक डिलीवर करूंगा। चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब साथ बेल आइकन दबा दें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल कंटेंट मैं आप तक डिलीवर कर पाऊँ। सर सबसे पहले आपका studency पे स्वागत है।
हैं। Thank you very much.
इस वीडियो का स्पेशली मोटो ये है कि 2024 का जो अटेम्प्ट देने वाला है उसके लिए आप प्रॉपर गाइड कर पाएँ। थोड़ा सा अगर आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें तो काफ़ी सही होगा सर। तो पहला क्वेश्चन आपसे सर यही है कि उन बच्चों के लिए सर जो अभी पहली बार दे रहे हैं, पहला तो न्यूबी हैं और जो एक दो बार अटेम्प्ट दे रही हैं, उनका आउटलाइन क्या होना चाहिए 2024?
देखिए, दो हज़ार चौबीस का अटेम्प्ट मतलब तकरीबन आपके पास पंद्रह महीने का वक्त है। तो जो न्यूबी हैं, जिनका पहला अटेम्प्ट होगा, उनके लिए तो बहुत ही क्लियर कट पाथ है कि आपको आ, मेरा मानना है कि अगर आपको सिलेक्शन चाहिए यूपीएससी में तो सबसे क्रिटिकल है ऑप्शनल सब्जेक्ट। पहले तो ऑप्शनल सब्जेक्ट अपना तय करिए, जिनका तय है वेरी गुड, फिर आप ऑप्शनल सब्जेक्ट से ही तैयारी शुरू करिए मेरे हिसाब से प्रॉपरली, जिसमें तकरीबन मेरे हिसाब से पाँच महीने के आसपास तो लगेंगे, पाँच से छः महीने लगेंगे। आप उसमें अच्छे से करिए और इसी दौरान पाँच से छः महीने के दौरान अगर आप पहले से करंट अफेयर्स पढ़ते आए हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप करंट अफेयर्स आपने नहीं पढ़ा है तो आप थोड़ा थोड़ा न्यूज़ देखना शुरू करिए, हल्का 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 फुल्का न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करिए, जो डेली करंट अफेयर्स कंपाइलेशंस आते हैं कोचिंग वगैरह के, वो भी आप देखना शुरू करिए। एकदम प्रॉपर स्टार्टिंग में ही सब कुछ नहीं करना है, थोड़ा इनिशिएट करिए अपने आप को इस प्रोसेस में। साथ साथ में ऑप्शनल की तैयारी एकदम सही तरीके से करते रहिए। शुरुआत तो इस तरीके से होनी चाहिए।
सर सेकेंड बात कि जो एनसीईआरटी, लोग कहते हैं कि आपको एनसीईआरटी स्टार्ट करना चाहिए, तो क्या ऑप्शनल के साथ हम इस एन सी ई आर टी लेके चलेंगे या फिर स्टैंडर्ड बुक लेके चलेंगे?
देखिए, जैसा कि मैंने कहा, फर्स्ट अटैम्प्ट वालों के लिए आप शुरुआत करिए ऑप्शनल सब्जेक्ट से, साथ साथ में अपने जीएस के लिए आप एनसीईआरटी करते रहिए। एनसीईआरटी इस तरीके जैसे Polity है तो Polity के लिए एक एनसीईआरटी आती है वर्किंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, वो अच्छी है मेरे ख्याल से, मैंने तो नहीं पढ़ी है उस, वो थोड़ा देखा है मैंने बस उसे। मुझे लगता है जिसको समझ में आता है थोड़ा भी Polity तो वो लक्ष्मीकांत इनफ है, उसके लिए एनसीईआरटी की ज़रूरत नहीं रहेगी। हिस्ट्री के लिए एनसीईआरटी बहुत अच्छी है, उसकी नौवीं दसवीं की भी एनसीईआरटी अच्छी है, उसमें वर्ल्ड हिस्ट्री कवर हो जाता है। नाइन्थ या टेंथ वाली में याद नहीं आ रहा मुझे, उसमें फ्रेंच रेवोल्यूशन और ये सब है, और इलेवन ट्वेल्थ भी कर सकता है। हिस्ट्री के लिए एनसीईआरटी काफ़ी अच्छी लगती है मुझे। उसके बाद ज्योग्राफी के लिए तो सिर्फ एनसीईआरटी ही सही है, ठीक है, आप इलेवन ट्वेल्थ ही कर लीजिए, काफ़ी है, उसके अलावा कुछ देखने की ज़रूरत नहीं। इलेवंथ की एनसीईआरटी काफ़ी इन्फॉर्मेशन हैवी है। और इकोनॉमिक्स के लिए एनसीईआरटी एक आपको वो दे देती है, आपको एक इनिशिएट इनिशिएट कर देती है, लेकिन वो इनफ नहीं है। तो जहाँ तक एनसीईआरटी का सवाल है, मेरे ख्याल से इलेवन ट्वेल्थ ही मेन पढ़ना चाहिए। हिस्ट्री का आप पढ़ सकते हैं नाइन टेंथ, बाकियों का तो मुझे नहीं लगता कि इलेवन ट्वेल्थ से पिछ पहले का ज़्यादा वो है, लेकिन आप पढ़ते हैं तो कोई नुकसान नहीं है, अच्छा है। वो इंसान को अपना लेवल समझना पड़ेगा। एकदम ही आप किसी और बैकग्राउंड से आए, ह्यूमैनिटीज़ का आपको कोई अंदाज़ा नहीं है, तब आप eight nine tenth eleven twelfth भी पढ़िए।
ठीक है सर, एक बात और, क्या हम इसको तीन तीन महीने के स्लॉट में कुछ चीज़ें अपनी रख सकते हैं क्या कि तीन महीने हमें स्टैंडर्ड बुक यहाँ देना है, दो सब्जेक्ट को कवर कर लेना है, क्या ऐसे लेके चलें?
जी बिल्कुल, इस तरह की प्लानिंग तो आपको करनी ही पड़ेगी। कुछ बच्चे इसमें से होंगे जो कोचिंग क्लासेस में जाते होंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो कोचिंग तो नहीं जाते होंगे पर घर में बैठ के ऑनलाइन यूट्यूब वगैरह से कोर्सेज लेते होंगे, या फिर कोई सिर्फ ऐसे ही नॉर्मल यूट्यूब वीडियोस से पढ़ता होगा। तो आपको ये सबका अपना अपना प्लान होगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म प्लान्स जो होते हैं वो एक इंडिकेट इंडिकेटर होते हैं, आपको एक सेंस ऑफ सेफ्टी देते हैं कि चलो मैंने अपने मन में सोच लिया है कि इस साल के अंत तक मेरा चार सब्जेक्ट ख़त्म हो जाएंगे, मेरा ऑप्शनल ख़त्म हो जाएगा। हालांकि इस तरीके से होता नहीं है पूरा पूरा, लेकिन लॉन्ग टर्म प्लान बस आपको एक मन की तसल्ली के लिए होता है कि एक इंडिकेटिव होता है कि यहाँ तक ना मेरा इस महीने के आसपास तक मेरा ये ख़त्म हो जाना चाहिए। तो उस तरीके से आप फॉलो करिए। जैसे मैंने बोला कि शुरुआत ऑप्शनल से करिए और ऑप्शनल स्टार्टिंग टू एंडिंग ख़त्म करिए उसे, ताकि आपको बाद में सिर्फ रिवाइज़ करना रह जाए। क्योंकि आप ये याद रखिए कि जैसे जैसे प्रीलिम्स पास आएगा आप ऑप्शनल को छोड़ दोगे। 2024 के जैसे ही शुरुआत होगी, चार पाँच महीने रह जाएंगे प्रीलिम्स के लिए, तो आप नहीं पढ़ सकते ऑप्शनल, आपको नहीं पढ़ पाओगे आप, तो आप छोड़ ही दोगे पूरा। तो सही तरीका यही है कि एक बार जैसे ही आपकी एन सी ख़त्म हुई, फिर आप प्रॉपर अपने उन सब टेक्स्ट पे आ जाओ, लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम, इन्वायरमेंट के लिए शंकर IAS, इन इकॉनमी के लिए श्रीराम, जो भी आप, आप कोर स्टैंडर्ड टेक्स्ट फॉलो करना चाहते हैं, ठीक है, उसमें आप मेरे ख्याल से बीस बीस दिन, पच्चीस पच्चीस दिन एक एक सब्जेक्ट को देते रहिए और साथ साथ में ख़त्म होते रहेगा, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ कि आप क्लासेस ले रहे हो कि नहीं।
नोट्स आपके होते हैं, उनको क्या कैसे मैनेज करना है आपको? जो आपने बताया कि ऑप्शनल सब्जेक्ट स्टार्टिंग से लेके चलो, उसके साथ आपको पैरेलल एनसीईआरटी चलानी है, इसके नोट्स क्या पहले से नोट्स अपना रेडी करते चलना है ऑप्शनल का या फिर?
देखिए, डायरेक्टली एनसीईआरटी से नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं। ऑप्शनल का, जैसे पहले मैं ऑप्शनल का जवाब दे देता हूँ, ऑप्शनल तो आपको डेफिनेटली नोट्स बनाने हैं। मेरे तो मेरा जैसा ऑप्शनल इंग्लिश लिटरेचर था, उसकी कोई ना मैंने क्लासेस ली हैं ना किसी से मदद ली है, पूरा मैंने खुद ही पढ़ाई की है। तो उसमें पूरा सेल्फ स्टडी था, तो उसके अगर मैं नोट्स नहीं बनाता तो कभी नहीं कर पाता रिवीजन, क्योंकि आपको वो चार पाँच छः महीने की पढ़ाई आपको पाँच पाँच दिन में रिवाइज़ करनी पड़ेगी मेंस के पहले। तो आपको डेफिनेटली नोट्स बनाने हैं। एन सी ई आर टी के एज सच आप नोट्स ना भी बनाएं, अगर आप अंडरलाइन कर ले तो काम चल जाएगा, और छोटे नोट्स बना ले तो सही है। स्टैंडर्ड बुक्स के भी आप स्पेसिफिक चीज़ों के नोट्स बना सकते हैं। मेनली मेरे ख्याल से नोट्स बनाए जाते हैं जो करंट इश्यूज़ चल रहे हैं, आ, वो आप समझ लीजिए क्वेश्चन ही बन जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आजकल जी ट्वेंटी चल रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि इस साल जी ट्वेंटी पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो जो मैं ये कह रहा हूँ कि आपको बीस पच्चीस दिन तीस दिन एक सब्जेक्ट को देने हैं और सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट ख़त्म करना है, तो उसमें आपको क्या है, उसमें आपका सबसे बड़ा जो साथी होने, जो आपकी प्रिपरेशन का पर्सपेक्टिव हो, वो मेंस होना चाहिए। और उसमें आपका साथी सिर्फ दो ही हैं, एक प्रीवियस ईयर पेपर और एक सिलेबस। तो मेरा जो होता था नोट मेकिंग, वो पूरा का पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग होता था। मैं एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे अगर मैं इंटरनल सिक्योरिटी पे नोट्स बना रहा हूँ तो मेरे दो तीन तीन चार पेज के साइबर सिक्योरिटी के नोट्स होंगे, एक दो पेज के मैरीटाइम सिक्योरिटी के, एक दो पेज के बॉर्डर फोर्सेस के, बॉर्डर इश्यूज़ के, मनी लॉन्ड्रिंग के। ये सब शब्द मैं अपने से नहीं बना रहा हूँ, ये सब शब्द मैंशनड है सिलेबस में। तो सिलेबस के हर टॉपिक के आपके पास थोड़े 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 नोट्स होने चाहिए और वही अल्टीमेटली आप लिख के आओगे। और नोट्स में एक और चीज़ है कि आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे, पिछले 2013 के बाद से पैटर्न चेंज हुआ है, तो 2013 के बाद के आप सारे पेपर देखोगे, जो जो उस पर्टिकुलर टॉपिक से क्वेश्चन आ चुके हैं आप उसके भी नोट्स बनाओगे। तो ये है नोट मेकिंग का प्रोसेस।
सर बात करें अगर यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम की, काफ़ी लंबी जर्नी है और साथ ही ये लिखने वाला एग्ज़ाम है, मेनली अगर लिख के ही पास होना है आपको, प्री ही प्री तक ही नहीं रहना है। तो सर बात करते हैं अगर आंसर राइटिंग की, जो 2024 के लिए कर रहा है, आपने ये जो टाइम ड्यूरेशन बताया पाँच महीने स्टार्टिंग ऑप्शनल के साथ, ठीक है, तो सर क्या इस टाइम ड्यूरेशन में वो आंसर राइटिंग भी लेके चल सकता है या फिर उसको नहीं करना अभी, क्योंकि वो भी तो पहली पहली बार कर रहा है?
यार देखो, जो फर्स्ट अटेम्प्ट वाले हैं, मैं नहीं समझता हूँ कि उनको इसी साल, जैसे अगर आप इसी अभी पढ़ाई शुरू कर रहे हैं, इसी साल आप आंसर राइटिंग शुरू कर दें, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट है। बेहतर तरीका है अगर आपको आंसर राइटिंग शुरू करनी है तो आप ऑप्शनल के आंसर राइटिंग करिए। जैसे आपने चार पाँच महीने बिता दिए हैं, कहीं से आप क्लास ले रहे हो तो वो आंसर राइटिंग वैसे भी करवाते हैं, वो नहीं भी करवाते तो आप अपना खुद करिए। क्योंकि जीएस के लिए आप इसलिए नहीं कर सकते तुरंत आंसर राइटिंग, क्योंकि आप आपका सिलेबस ही कंप्लीट नहीं हुआ, आपको पता ही नहीं इंपॉर्टेंट क्या है, तो आप कैसे करोगे आंसर राइटिंग। प्रीलिम्स के पहले अगर आप कोशिश कर सकते हैं फर्स्ट अटैम्प्ट वाले थोड़ी सी आंसर आंसर वांसर लिखने का तरीका, तो ठीक है, उतना कर लीजिए, कोशिश करिए। ऑप्शनल के लिए आप डेफिनेटली करिए, अच्छी बात है। आ, बाकी मेरे को ऐसा लगता है कि आंसर राइटिंग के लिए मेरा पर्सनल ओपिनियन अपना है कि प्रीलिम्स से मेंस के बीच में जो डिफरेंस, जो चार महीने का वक्त मिलता है, साढ़े तीन चार महीने का, वो एनफ है आंसर राइटिंग के लिए।
बहुत सारे बच्चे ये क्लियर नहीं कर पाते सर कि हमारी जो प्री की Strategy है और मेंस, जो प्री का सब्जेक्ट है और मेंस का है, तो ये दोनों इंटीग्रेटेड होता है। तो वो सोचते हैं कि हम इसको अलग से पढ़ेंगे, इसको अलग से पढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट्स हैं, इसको सर थोड़ा बताना चाहिए।
यार देखो, सच्चाई तो ये है कि प्रिपरेशन आप मेंस की करते हैं, एग्जामिनेशन मेंस है, प्रीलिम्स एक एलिमिनेट करने का वो है कि पाँच छः, हाँ, पाँच छः लाख लोग दे रहे हैं प्रीलिम्स, तो उसमें से हम दस पंद्रह हज़ार ऐसे ले आए जो कि मेंस के लिए वर्दी है, मेंस में फिर कंपटीशन हो। तो प्रीलिम्स मेरे ख्याल से तैयारी आप मेंस की ही करिए, जो थोड़े बहुत फैक्ट्स वगैरह आते रहते हैं वो प्रीलिम्स के वो आप अंडरलाइन कर लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए फैक्ट्स और प्रीलिम्स ऐसे करके, ठीक है। बाकी mains proper mains focus preparation होनी, जैसे कि आपका ऑप्शनल है वो पूरा का पूरा मेंस ही है, तो ऑप्शनल एसे एथिक्स ये पूरा मेंस है। तो उसमें क्या करना है आपको कि जैसे ही आपका 2024 शुरू हुआ, जनवरी आ गया, तो फिर आप अपनी जो रिवीजन है वो प्रीलिम्स के हिसाब से शुरू कर दीजिए कि आपने वो हाँ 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 डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है चीज़, इश्यूज़ को आप थोड़ा सा साइडलाइन करके आप फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन और थोड़ा जो प्रीलिम्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से आप एनालाइज करके उस तरीके से पढ़ना शुरू कर सकते हैं।
फैक्ट निकालना उसमें से। मेंस में भी सर दो पार्ट्स होते हैं, कुछ मेन सब्जेक्ट होते हैं जो 125-25 नंबर के आते हैं, उसके साथ एक और पार्ट होता है उसी में, जैसे मान लीजिए कि पेपर वन में जियोग्राफी है सर, और उसमें आपका एक इंडियन सोसाइटी है, और ऐसे छोटे जो टॉपिक्स होते हैं I R वगैरह हैं, तो क्या इनको सर बाद में करना होता है या फिर स्टार्टिंग में हम कर ले तो बेटर हो ये?
नहीं, बाद में नहीं करना होता है, बाद जैसे आप कर रहे हैं उसी जैसे जो आपका स्पेसिफिक सब्जेक्ट है, जैसे हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, Polity है, इसकी जब आप स्टैंडर्ड बुक्स कर लें उसके बाद करना होता है। हाँ, तो उसके बाद तो करेंगे ही आप, लेकिन हाँ ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेंस तो यही है, सोसाइटी कोई हिस्ट्री से कम नहीं है जी एस वन में, सोसाइटी का बल्कि पोर्शन आप हिस्ट्री से ज़्यादा ही देखोगे। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सोसाइटी का पोर्शन जी एस पेपर वन में मेंस के ऑलमोस्ट बराबर है।
सर कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं कि देखते हैं कि इतना ज़्यादा कंपटीशन है, मेरा इसमें हो पाएगा कि नहीं, क्योंकि वाकई इसमें कंपटीशन ज़्यादा है, साथ ही आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड भी चेक होती है इसमें कि आप कितना मेमोराइज कर पाते हो चीज़ों को, क्योंकि बहुत ज़्यादा वास्ट सब सिलेबस है और बड़ा है और कंसाइज करना होता है उतने ही टाइम में आपको। और ऐसे भी हैं जिनको, जिनका हो भी जाता है लेकिन उनको फिर भी डर लगा रहता है कि यार मेरा होगा कि नहीं होगा, उस डर को सर मेंटेन कैसे करना है न्यू एस्पिरेंट?
<laughs> देखिए, जो भी न्यू एस्पिरेंट है वो अपने जीवन के जो प्राइम ईयर्स है, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस साल, ये सब सबसे इंपॉर्टेंट साल माने जाते हैं, उसको दे रहा है तो अगर रिज़ल्ट को लेकर उसको उसके मन में डर है तो बिल्कुल जायज़ है, उसमें कोई डाउट नहीं है, इट्स वेरी नॉर्मल और बहुत ही ह्यूमन है ये डर। अब मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लगता था क्योंकि मेरे पास कोई उसके पहले एकदम इनिशियली नौकरी नहीं थी, बाद में मिली थी बट इनिशियली तो नहीं थी।
तो डर लगता है तो ठीक है, जैसा कि मैंने बताया कि आपका डर हो गया, आपका डीमोटिवेशन हो गया, ये सब रहे, ये सब एक ह्यूमन इमोशंस हैं, ठीक है। सारा खेल है कि आप इसको मैनेज करते हुए पढ़ाई कैसे करते हैं। अगर आप छः सात घंटे पढ़ रहे हो दिन में और उसके बाद आपको डर लग रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, लगने दो डर, अपने आप धीरे धीरे जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे नॉलेज आती जाएगी, आप एक आध टेस्ट लगाओगे, कुछ लगाओगे, आपको कॉन्फिडेंस आता जाएगा, डर अपने आप कम होता जाएगा।
क्या मानते हैं आप कि इस जर्नी में फैमिली का बहुत बड़ा रोल होता है?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़्यादा बड़ा रोल होता है। मेरे पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है मेरी सिलेक्शन में, फैमिली का, फ्रेंड्स का, सबका रोल होता है। बट फिर भी मैं कहूँगा कि UPSC Preparation थोड़ी एक लोनली परसूट ही है, क्योंकि ज़्यादातर टाइम में आपको आप और आपकी किताबें होंगे डेली डेली छः सात घंटे। धीरे धीरे आपका सोशल सर्कल थोड़ा कम होते जाता है, आप उतना समय नहीं दे पाते हो। और ये वो एज है जहाँ पर आपके दोस्त भी, किसी की शादियाँ हो जाएंगी, किसी कोई नौकरी करने लग जाएगा, तो वो भी वहाँ का स्पेस भी थोड़ा कम होता जाता है। तो आपको अपने आप में खुश रहना और अपने आप से बातें करना, अपने आप में एक सफिशेंट रहना भी ज़रूरी है।
सर थोड़ा करेंट अफेयर को लोग फैला देते हैं स्टार्टिंग में, सोचते हैं कि ये भी पढ़ लूँ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारे सामने जब न्यूज़ में आती हैं तो हमें लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है, और साथ ही हम बहुत सारे रिसोर्सेज ढूंढने लगते हैं करेंट अफेयर की। कुछ ऐसी चीज़ें आप बताएं जैसे ऑनलाइन हम कहाँ से स्टडी मटेरियल करेंट ओरिएंटेड लें, मैगजीन्स, कुछ ऑनलाइन मैगजीन या फोरम्स वगैरह ज्वाइन करना हो, कहाँ से आप रिसोर्सेज कैसे आप कलेक्ट किए थे?
देखिए, जब मैंने इनिशियली तैयारी शुरू की थी तो इंटरनेट पे इतना मटेरियल नहीं था, ना ही इतने चैनल थे। अब तो ज़रूरत से ज़्यादा मटेरियल आ चुका है और सारा मटेरियल लगभग लगभग सिमिलर ही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि बेहतर तरीका ये है कि आप रिवीजन मल्टीपल करो, बट सोर्स तो एक आध ही रखो। तो <clears throat> जैसे कि आपने किसी भी कोचिंग के, मैं जैसे मैगजीन्स उतना नहीं पढ़ता था, बट मैं डेली के डेली जो करंट अफेयर्स का एनालिसिस आता है, पूरा एनालिसिस का वो पूरा कंपाइलेशन आता है डेली का, तो मैं जैसे एक इनसाइट्स ऑन इंडिया करके वेबसाइट है उसका आता है, तो मैं उसका देख लेता था। और उसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट जो मेंस के सिलेबस के हिसाब से मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहा है, जैसे फूड प्रोसेसिंग है या फिर साइबर सिक्योरिटी है, अगर साइबर सिक्योरिटी स्पेसिफिकली मेंशनड है सिलेबस में, अगर उससे रिलेटेड कोई आर्टिकल आए तो वो मैं पढ़ूंगा न्यूज़पेपर का। इस तरीके से मतलब आपको धीरे धीरे आपका करंट अफेयर शुरुआत अगर आप कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप ऑब्वियसली आप एकदम टारगेटेड नहीं हो सकते, आपका थोड़ा बड़ा है, आप बहुत सारे फालतू चीज़ें भी पढ़ोगे, बट that is fine. धीरे धीरे तीन चार पाँच छः महीने में आपको एकदम रियलाइज़ हो जाएगा क्या क्या UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए आपको मेंस का सिलेबस रटा हुआ होना चाहिए, ताकि आप एकदम डिसाइड कर पाओ कि ये आर्टिकल, ये एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ना है, ये छोड़ना है। बिल्कुल।
लास्ट एक दो क्वेश्चन सर और सिलेबस को मैं सर दो पार्ट में बांटना चाहता हूँ और उस हिसाब से मैं एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ आपसे। जैसे कुछ हमारे कोर सब्जेक्ट होते हैं मेंस में, और मेंस में कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो प्री से एकदम अलग होती है, जैसे एथिक्स आपका है, ऑप्शनल आपने बता दिया था, और ऐसे है। इस पोर्शन को हमें कब तक ख़त्म कर लेना है 2024 वालों को? लास्ट डेडलाइन आप क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, सबके लिए अलग अलग होता है। आइडियली अगर आपका 2023 के एंड तक या फिर जनवरी तक 2024 जनवरी तक ख़त्म हो जाए तो बेहतर है, बट थोड़ा ज़्यादा वक्त भी लगता है तो कोई बात नहीं।
फरवरी लास्ट।
हाँ, फरवरी लास्ट तक हो ही जाना चाहिए। हाँ, जितना छूट गया कोई बात नहीं, प्री के बाद कर लेना।
लास्ट मैसेज सर क्या देना चाहेंगे अपने ओवरऑल एक्सपीरियंस के बारे में? बात करें ये सारी चीज़ें तो बहुत सारे टॉपर्स हैं वहाँ वो बता देंगे, लेकिन अपनी एक पर्सनल एक्सपीरियंस क्या शेयर करना चाहेंगे 2024 वालों के लिए?
देखिए, जिनका पहला अटैम्प्ट है, पॉजिटिविटी के साथ, अपने पूरे बिलीफ के साथ तैयारी करिए। आप प्रोबेबली इंडिया के वन ऑफ द बिगेस्ट और टफेस्ट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो बधाई आपको, और कोशिश करिए कि आप जो आपका एम है वो आप अचीव कर लें। जो मैं मेनली उनसे बात करना चाहूँगा जो दो तीन बार फेल हो चुके हैं या फिर एक दो बार फेल हो चुके हैं, तो मैं उनको कहना चाहूँगा कि ज़्यादातर हम में से जो भी तैयारी करते हैं, हम सब मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, या फिर कुछ लोग और पिछड़े गरीब फैमिली से आते हैं। तो उनके लिए मैं ये भी सब कहूँगा कि आपका सपना बहुत ज़रूरी है, वो अच्छी बात है, बट जब कोई इंसान दो अटैम्प्ट दे चुका है तो उसको इतना तो समझ में आ चुका है कि मैं पढ़ाई करने वाला हिस्सा वो कर चुका है। तो मेरा ये प्रैक्टिकल एक एडवाइस है कि आप थोड़ा कुछ और भी ट्राई करने की कोशिश करिए, आप कोई और एग्ज़ाम देने की कोशिश करिए, यूपीएससी अपना साथ साथ में रखें, कोई दिक्कत नहीं है। आप एक आध साल का गैप लेना चाहते हैं अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल करने के लिए तो वो भी कर सकते हैं, बट ये मेरा एडवाइस है कि एक प्लान बी भी होना चाहिए। लोग बोलते हैं कि नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, या तो यूपीएससी या फिर कुछ नहीं, ऐसा भी नहीं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए।
बैकअप में स्किल होनी चाहिए अपने पास।
आजकल बहुत कुछ हो रहा है, आप घर बैठे कुछ स्किल सीख सकते हैं, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कुछ सीखते हैं, डेटा साइंस में कुछ सीख सकते हैं घर बैठे बैठे, तीन तीन चार चार महीने कोर्स। तो मतलब एक स्किल आपके पास रहेगी ना तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस रहेगा कि हाँ मतलब मैं कुछ हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने ये पाँच छः साल बर्बाद कर दिए।
Thank you so much sir इतना टाइम देने के लिए।
Thank you very much, all the best.
Hope guys आपको वीडियो पसंद आई हो। ये क्वेश्चन जो होते हैं मेरे नहीं होते, ये आपके ही क्वेश्चन होते हैं जो कि मैं ऐसे एक्सपर्ट्स और एस्पिरेंट जो सेलेक्टेड हो गए हैं उनसे मैं पूछता हूँ। वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। साथ ही आपको कैसी वीडियो नेक्स्ट कैसी वीडियो चाहिए वो भी बताएं ताकि मैं वैसी वीडियो बना सकूं। तब तक के लिए जहाँ रहें सुरक्षित रहें। Bye bye.